हेलो एवरीवन कोकिंग बिद नर्गिस में आज हम बना जा रहे हैं दई बल्ले तो उसके लिए मैं ओड़त की डाल थी एक कप भरके एक एक कप है मेरा यह तो यह मैंने इसे रखी है इसको वाश करके भिगो रही हो और फिर इसको पीशती हो रहे हैं अब इसमें डाल हमारी जूल गई है और इसमें मिक्सर में डालके अब इसको पीस रहें थोड़ा थोड़ा करके चार-बांच मिर्च डाल रहे हैं और यह थोड़ा सा द्रग का टुकड़ा है और चार से पांच मिर्च अहरदनीया वह ढालाए से बहुत अच्छी कुछ भू भूब है है आती है औ आदा चम्माच जीरे का पॉर्डर, एक चम्माच नमक, आदा चम्माच काले मिर्च, और यह हमने सारब जितना पीसा था मिर्च और वो, इसको भी मिक्स करें ले रहें सार इसमें, इसको अच्छे से, मिक्स करें लेते, इसको जितना आप फैटोगे, इतना ही यह अच्छा और हल्का हो जाएगा, जितना इसको आप फैटोगे उतना ही यह बरे जो है उतने ही सॉफ्ट बनेंगे और उतने ही फूले फूले बनेंगे, देखिए हमारी इतम से तैर गई है देखिए तो बस अफ्राई करते हैं, बनले शेखने के लिए हमने ओल रख दिया है ग्यास पे गरम होने और बस पानी का हाथ ले लेके इस तरीके से और इसके अपनी अपनी इसाब के छोटे बड़े जितने बड़े आपको रखने हो उतने बड़े आप सेखना शुरू कर रहे हैं, ग्यास को थोड़ा साथ कमी रखते हैं, छोटे बड़े जैसे भी आप बनाएं, बैसे आप। यह डाले रेते हैं, थोड़ी गया, इसको बहुत जादा है, तेज नहीं करना है, क्योंकि यह अंदर से फिर कच्चे रह जाएंगे, उपर से तो कुख हो जाएंगे, कितने अच्छे जाली दार, देखी ना सोडा डाला है, हमने ना कुछ डाला है, इसमें, और देखी कितने और नमक डाल की रखा वा इसमें पानी में, अब सेखते जाएंगे, और फिर उसमें डाल देगे, इस तरीके से बहुत अच्छे, सॉफ्ट और बहुत अच्छे फूले-फूले बनते हैं, आप ऐसे बड़ा बरतन लीजागा, मैंने छोटा बरतन में फ्राई कनने के लिए फैन रखाता है, आप कढ़ाई वगरा लें तो जाद अच्छा है, कि छोटे बरतन में थोड़ा सा वो भी थोड़ा मुश्किल होता है, मैंने पकोड़े सेखेते तो मैंने इसे लिए छोटा बरतनी लिया हुआ रहने, अब इनको सिखने, जो पहले सिखे हो हैं अच्छे ल अच्छे फूले फूले बने आई दम सोट सोट, यह बाद में पड़े हैं तो इनको थोड़ा सा और सेखते हैं अथा कलर आने तक इनको और सेखते हैं, इपना हम दूसरे डालना शुरू कर दें अच्छे होगा है बिलुकुलिया कर दो नगए दे रहे हैं, जगा है थोड़ी करेंड कि अच्छे से सिग्गय हैं हमारे को निकाले रेते हैं अब बस बाकी बचा है एक बार का और उसे बनाते हैं लेकिए हमने बल्ले हमारे सिग्गय हैं हमने पानी में डाल दिये हैं और थोड़े से हमने बचा लिए हैं जितनी ज़रों तो इतने बनाएंगे और दही में हम डाल रहे हैं एक स्पून मेरे पास शुगर है आपके पास पिसी शुगर हो तो आप वह भी डाल सकते हो और इसमें डाल रहे हैं चाट मसाला मिट्स डाल रहे हैं कुटीवी जीरे का पाउडर डाल रहे हैं और इसमें काला नमक डाल दें आदा स्पून के करीब हमनें काला नमक डाला आए इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करें लेते हैं पहले इसकी ड़ी बना रहे हैं पहले अलग से नमक मिर्च आप अपनी दही के हिसाब से देख लीजेगा देख हमारे मिक्स हो गई है और हमां अच्छे से इनको इस तरह से दबा दबा के इनको निकालेंगे आए बहुत अच्छे हमारे सॉफ्ट हो गए हैं बल्ले सब को निकाले लेते हैं भैद दबा दबा लीचे हमारी दही तयार हो गई है अब दही को हम इसमें डाले दे रहे हैं अब इसमें जो हम खाएंगे अभी वो तो हम बस तरह तयार करेंगे इसको अगर देर में खाना होगा तो इसमें सॉस वगेरा सॉट वगेरा कुछ भी नहीं डालेंगे अभी इसको इसी तरीके से बस इसको हरी में लाल मर्च और से गार्मिश्रिंग करें दे रहे हैं और एक हम खाने के लिए अलग बना रहे हैं जो हम खाने वाले हैं यह हमने चार रखे हैं और इसमें हम दही टाल रहे हैं यह जीजी हम खाने के लिए भी बना रहे हैं तो सबसे पहले जीरा स्प्रिंकल करेंगे इस पर यह हमने बुना हुआ हुआ है कि यह से ठेले वाने वह देते उस तरीके से शिर लाल मिर्च स्प्रिंकल करेंगे ओ फिर थोड़ा शाट मसाला स्प्रिंपल करेंगे कि और फिर इसमेगल दालेंगे ह सदेमी पुर्ष हरी मिर्च्ग देम और फिर इसमें डालेंगे सॉट यह भी मेरी होममेड है सॉट भी और इसे गार्निशिंग कर देंगे हब देखिए ना बन गई ना हमारी शांदार से थोड़े से पत्तों से देखिए हमारी शांदार से बन गई है और देखिए इतनी सॉफ्ट होनी है ट्राई तो बनता है तो जरूर ट्राई करिएगा और आपको मेरी रैसिपी पसंद आती है मेरे दई भलों की तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेर जरूर करिएगा दौाओं में याद रखिएगा मिलते एक नई वीडियो के साथ अल्ला हाफिक मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो करिएगा आप एद पे रमजान में आप जब चाहें बना सकते हैं है